और अभी जिदनिल महार भी शिराली सद्री वैसे लिए अमरे वाहन दोक्त अमिली साहनी एफकौक वाली वजाली वजीर अमिन आली अच्छा बेटे चैप्टर थर्ड लेक्चर फूर आज हमने यहां बेटे मेन दो जो टॉपिक्स हैं बेटे डिस्कुस करने पीरिट्स और इसे बेटे जो जनरल डिस्कुस्शन थी काफी पहले कर चुके हम कि पीरिट्स बेटे हम नाम दिया करते हैं इस अर्दा और जॉन्टर रोज अफ्टा अलिमस प्रेजेंट इन आ प्राडिक्टेवल जबकि बेटा जी ग्रुप्स को हम नाम दिया करते हैं बेटे इस पीकल कालम्स है बेटे अब प्रेजेंट इन armykell ये ये घान आये थे ऊफसे पहले बड़े जबसे यृट्डे क्रोप से आज इन्शाल्ला में इन्पेड़ में से आज को बहुआर सबीस्क्रें कर BUREN इस और अगर हम बात करें हैं, सबसे पहले बेटा जि हमने बात क्या कर ले लित क्यों बोई से चाहएं, क्यों बेटा है Six Queens Soats नहीं हम इसे शौक पिरियुड क्यों कहते हैं बैटे जी विपाज इट कॉन्ली टू इलमेंट जी अधर कौन से हैं हाइड्रुजन एंड हिलियम इस तरह से बैटे हम बात करें अपने पिरियट कौन से बला बैटा जी, second and third की, बैटा जी जो दोनों है, both of these are known as or called as, हमने यहां बात की कि बैटे, के short period जो हमारा first period है, उसे बैटे हम क्या कहते हैं short, अगर हम बैटे बात करें second और third period की बैटे, तो इन्हें हम नाम दिया करते हैं, कौन से periods हैं, बैटा जी, these are the normal period, अच्छा बैटे, अगर हम बात करें, इन्हें normal periods क्यों कहते हैं, बैटे, इसके बज़ा क्या है, है कि both of these consists of eight elements, अच्छा बैटा ये भी जहन में रखिएगा, eight elements में हैं, वैसे तो productible सारी हमारे book में हैं, लेकर जो second period है, खास तो बैटे, उसने elements जो हैं, उसके name यहां पर, topic में discuss कर रहे हैं, इसलिए आपने याद कर लेने हैं, ये short question भी पूछा जाता है, तो बैटे, second period क अगर हम बात करें, तो वह आम दोर पे जिस्ट कर रहा है, बैटा जी, lithium से, बिरिलियम, then boron, carbon, nitrogen, number seven पर हो गया, बैटे जी, oxygen है, fluorine and neon, ये इसमें, जो eight elements में पाजाते हैं, आपने इनके symbols के साथ-साथ, इनके proper spellings जो है, element के नियम के वो भी याद करना है, इसलिए अगर हम बात करें, second third की बैटे जी, हमने बात कर ली, अब हम बात करेंगे, बैटा जी, किस की बला, अपने period number fourth है, fifth की बैटा जी, तो fourth and fifth जो है, both of these periods are called as long periods, बैटा जी, बैटा जी, दोनों में, कितने-कितने elements हैं, बैटे जी, 18-18 elements हैं, इनके नाम को इस लेवल पे याद करने की जरूरत नहीं है, कि कौन-कौन सा element इसमें पाजाती है, इसी तरह से बैटा अगर हम बात करें, अपने last जो दो periods हैं, बैटा जी, sixth and seventh periods की, बैटा जी, तो उनको नाम दिया जाता है, बैटे कौन सा, these are known as, occurred as very long periods, बैटा, और वो जो दोनों है, these both two consists of 32, 32 elements, बैटा याद incomplete, अब ऐसा नहीं कहेंगे, बैटे हम, तो जिन कुछ old books में ऐसा होगा, तो आपने उसको change कर लेना है, और अगर कभी short question, sorry, MC क्यों आ जाता है, कि कौन सा period incomplete है, sorry, तो फिर हम मजबूरन seventh कहेंगे, वरना ये अब incomplete है नहीं, वो एक book की mistake है, जो हमें देखने को मिलती है, बैटे जो six period है, इसमें हमें, ये जेन में रखिएगा बैटा जी, के atomic number 57 से onward, 57 से onward, 57 से आगे, 57 की बात नहीं कर रहा बैटे, उससे आगे, जो 14 elements की बैटे हमें, सीरीज दिखाए देगी, और उस 14 elements की सीरीज, यहां पे 57 के बात, इसी तरह से बैटे हम बात करेंगे, बैटे उसमें, जो atomic number 89, उससे onward भी हम किसकी बात करें बैटे जी, 14 elements की एक सीरीज की बात करें बैटे, तो यह जहन में रखिएगा बैटे, six और seven period में हमें 14, 14 elements की कितनी सीरीज दिखा देते हैं, बैटे, two, उन two में से एक सीरीज six में आ जाएगी, दूसरी सीरीज बैटे तो यह है, actinium, तो बैटे, actinium 89 से आगे 14 elements की सीरीज है, इसी तरह से बैटे, lengthinum 57 से आगे भी 14 elements की सीरीज, तो बैटे, lengthinum से आगे है, इस वजह से 14 elements की सीरीज क्या कहलाएगी बैटे जी, lengthinides, lengthinum को निकाल के 14 आगे, इसी तरह से बैटे, actinium है, 89 जो के 7th period में है, actinium को न दिखा देता हूं बुक में अच्छा आप देख सकते हैं यह 57 यह 6 पीरेट की जगा थी यहां पे यह सेवंथ यह सीरीज को बैटे यहां पे आना था 89 तो बैटे 57 लेंथिनम 89 एक्टिनियम इस से आनवर्ड यह 57 से आगे सीरियम से आनवर्ड यह 14 ऐलेमेंट्स की सीरीज लेकर यह कंडिशन क्या है कि लेंथिनम को एक्स्किलूड करकर इसी तरह से अनवर्ड कि हम बात करें बैटे तो यहां पेटे एक शार्ट कस्टिन आता है बाज़ अपको के यह दो सीरीज जो हैं को क्या क्या बैटे वाई प्लेस्ट सेपरेटी अपकी बुक के इसाब से अगर हम बात करें बैटे उसमें बिसिकली में दो पॉइंट से हम वही रिस्क्स करेंगे बैटे कि ताकर जो प्राडिक्टेबल है तो कीप इट मैनेजेबल और बैटा जी दूसरा जो आपकी बुक के इसाब से अगर हम बात करें तो कीप इट इन दे प्रेजेंट टेबल फॉर्म इस वज़ा से हमने किया बैटे अगर आप देखें फॉर्टिन फॉर्टिन ऐलमेंट्स की सीरीज अगर वहां पे हम जाके पिरिड फॉर्स्ट को छोड़कर पिरिड फॉर्स्ट को छोड़कर बिटे याद रखेगा जो बाकी छे के छे पिरिड्स हैं आल सिक्स पिरिड्स स्टॉर्स फ्रॉम अलकली मेटल एंड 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 एट नोबल गैसेज पिटे याद रखेगा गुरूप नमबर वन के जो मेटल्स है याईलिमेंट्स हुने हम अलकली मेटल्स का नाम देते हैं आप उक में देख सकते हैं बेटे हमने भी बात की कि गृुप वन को छोड़कर क्यूप वन को निचले छोड़ा बेटे क्यूंक्छ हाइडरोजन है वो मैटल नहीं है वो गैस इसको छोड़कर बाकी सारे लिथियम सोडियम पॉटाशियम रिवीडियम सीजियम फ्रेंट्स वेरी लॉंग पीरिट्स में और यह उनके आगे बताया है कि कितने कितने नंब्राफ एलेमेंट्स हैं जो भी हम डिस्कुस कर चुके हैं अजयी करें विए अबहर बात करके घ्रोफ्स की तो हमने भी ग्र०्स की बाद हम यह कहा था यही को बेटाइजी कि जो ब्रादिक्टेबल रुइल्ट कॉलंड्स हैं उन्हें हम ग्रुप्स का नाम देते हैं और प्रेडिक्टेबल में टॉटल 18 ग्रुप्स है इस शुरू में अगर आपको याद तो जब हमने सेलेंट फीचर्स और लांग पॉर्म प्रेडिक्टेबल पड़ी थी तो हमने बात की थी जो ग्रुप्स के अलिमेंट्स हैं उनमें अटामिक नंबर जो होते हैं बेटे वो इंक्रीश होते हैं गैप्स यानि कि उनमें कुछ रेगुलर इंक्रीश नहीं होता है गैप्स होते हैं लेक्न इसके बावजूद भी यह बात भी की थी अगर आपको जाँ तो कि उनकी वैलन्स एलेक्ट्राने कर्फीग्रेशन है व ओई बेटे क्या होंगी similar इस वज़ा से याद रखिएगा कि ग्रुप को हम नाम दिया करते हैं किस चीज़ का बेटा जी family का नाम भी दिया करते हैं अच्छे बेटे जो group 1 है group 2 और इदर से बेटा जी group number 13 to group number usually 17 यह जो elements है बेटे इनको हम नाम दिया करते हैं कोन से elements का normal elements का असान दो जो समझरें कि जो s block वाले हैं वो और जो कौन से बेटा जी p block वाले हम नाम दिया करते हैं normal elements का यह ने नाम दिया करते हैं कौन से बहा non transition elements और इसकी बेस्तित वज़ा कि यह है कि इनकी जो predictable में अगर हम देखे न तो electrons की फिलेंग जो वह यह usually हमें किस तरह आके दिखाई देते हैं इनका behavior किस तरह से होता है कि यह आम तोर पर electronic configuration के लिहाज से वेलेंस electrons यह completely फिल कर लेते हैं इस वह जैसे हमें नार्मलाई elements का नाम देते हैं बैटे अगर हम completely field के लिहाज से बात करें तो इनकंप्लेट होंगे और उनको complete करने के लिए आम तोर पर chemical wand बनाते हैं जाए वह बनाएं जाए कोवलेंट बनाएं किसी तरह का भी कोई भी wand बना सकते हैं तो ग्रूप वान जो है बैटा जी उन्हें हम नाम दिया करते हैं अभी हम बात कर रहे थे बैटे किस चीज का अलक सब्सक्राइब करें जाए तो फिर्ञाएं है जाए बात करेंगा इस तरह से अपर आपएब करते हैं विए तो बीटे हैं कि आपकेश्य को अम्याद कर सकते हैं तो याद रखियेगा चुक्के ग्रूप वन है तो हमेशा इनके वैले सेलेक्ट्रों कितने होंगे बैटा जी इसे तरह से गाँ बात करें गुर्ब टू है उनकी वेलेक्ट्रॉन्स एक्टें कितने होगे टु एलेक्ट्रॉन्स होगे जिके पार चुके इन में सहारों में बैटे वैणन उप्राइजन हों इस फॉछाज इसकी बेटे 1s1, इसका बेटा जी 1s2, 2s1, इसका बेटे 1s2, 2s2, 2p6 and 3s1, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 and 3p6 and 4s1, बेटे आप देख सकते हैं, 1s1, 2s1, 3s1, 4s1, तो S में आएंगे कि क्योंकि कौन सा ग्रूप है बेटे, जी ग्रूप 1 है, सारो में एक ही है, लेकर चेंज हो रहा है, क्योंकि यहां से आप देख सकते हैं, यह दूसरी प्रिड में आएगा यह तुसरी प्रिड में आएगा, तीसले और यह चौछते में यह, इसलिए हमने ओवरा लिखा जनरली, कि जनरली, S में एक ही हाएगा, सिरफ नंबर आफ चेंज होगा, इसलिए बैटे हमने यहां लिखा कि S में जनरली 2 ही आएंगे लेकर N number of shell क्या होता जाएगा इनके लिहाज से चेंज होता जाएगा अच्छा इसी तरह से हमने बात की तो यह जो group number 13 होगा हमने इनको normal consider कर रहा है बैटे बैटे तो यह दो यहां पे आ रहे थे इनको जब हम देखेंगे बैटे तो इनके group number 13 के balance electron 3 होंगे जो किस तरह से होंगे ns2 यह इसमें 2 आ चुके होंगे लेकर np क्या हो जाएगा बैटे 2 इससे next जैसे हम group number 15 में जाएगे बैटा जी तो जो group number 15 होगा उसमें क्या बनेगा बैटे ns2 np3 इसी तरह से बैटा जो group number 16 क्या होगा ns2 np4 और group number बैटे जो 17 होगा तो उसमें आएगा ns2 np5 ठीक है यह तो हमने इनकी जनरल electronic configuration discuss की बैटे तो याद रखिएगा बैटा जो group number 1 है उनको मलकली metals कहते हैं बैटे group number 2 को हम नाम दिया करते हैं बैटे alkaline earth metals group number 13 मैं आपके सामने पीरेड लिख देता हूं बैटे सेकंड पीरेड लिथियू बेरीलियू और इस तरफ जाकि बोरोम यह दरिम्यान में gap है यह s-plop वाले ऐसे सारे यह पी वाले होंगे इस तरफ और दरिम्यान वो जो डी और ट्रांजिशन वाले तो बोरोम carbon, nitrogen, oxygen, chlorine and neon तो बैटे यह group number 13 होगा यह one two तरम्यान में 3 से 12 तक कौन से होंगे बैटे जी transition वाले और यह P वाले तो यह group number 13 boron family होगी group number 14 carbon family group number 15 nitrogen family group number 16 oxygen family group number 17 का बैटे proper नाम जो है बैटे बैटे हम नाम दिया करते है नोबल गैसिस का और इनके electronic configuration जो बैटे हमें दिखाया जाती है वह होती है